हेलो फ्रेंड, मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। आज मैं बनाने जा रही हूँ अपने घर पे मछली मसालेदार, बहुत ही अच्छी banayenge। देखिए, मैंने ये मछली को पहले से धो के वाश करके रख लिया है और उसके सारे मसाले और टमाटर प्याज सब मैंने पीस उस के रख लिया है पहले से ही। अब देखिए, ये जो मैंने मछली धो के रखा था, अब इसको फ्राई करने के लिए इसमें मैंने थोड़ा सा नमक, एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच पीसा मिर्चा डाल के और इसको मैंने मिला लिया है। अब जब ये मैं मिला लूँगी और इसको थोड़ा देर के लिए रख दूँगी ताकि इसमें सारा अंदर मसाला घुस जाए। और फिर उसके बाद मैंने गरम तेल किया और उसके बाद उसके बाद हम इसमें एक एक पीस करके अपना बड़ा बड़ा जो पीस होगा उसमें तेल में जो डालेंगे। जब तेल में डालना रहेगा तो जब तेल एकदम पूरा अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा तब हम उसमें मछली डालेंगे और एक एक पीस डाल के और धीरे धीरे उसको हम अपने हल्के हाथों से पलट देंगे। अब पलटने के बाद फिर उसको देर देर तक फ्राई करेंगे। क्या होता है कि अगर देर तक हम मछली फ्राई करेंगे तो उसका टेस्ट और जायका बहुत ही अच्छा हो जाता है। मेरे घर में तो सारे लोग मछली बहुत ही पसंद से खाते हैं और मेरे हाथों का बना हुआ लोग बहुत ही अच्छी से खाते हैं और बहुत लोग तारीफ़ भी करते हैं। और मेरे स्टाइल में बनी हुई मछली मेरे घर वाले खाते हैं तो उनको खा के उनका दिल एकदम खुश हो जाता है और बहुत तारीफ़ करते हैं। कहते हैं कि तुम्हारे हाथ की मछली बहुत ही अच्छी लगती है। और मेरे घर जब भी मेहमान आते हैं तो मैं ही मछली बनाती हूँ। मेरी अम्मी, मेरी भाभी लोग, सभी लोग कहते हैं कि तुम ही मछली बनाओ, इसीलिए जब भी मेहमान आते हैं तो हम ही मछली बनाते हैं। देखिए, ये मछली को हम धीरे धीरे उसको पलट रहे हैं ताकि वो अच्छी तरह से एकदम ब्राउन कलर का हो जाए। और जब ये ब्राउन कलर का हो जाएगा तो हम इसको एक धीरे धीरे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और जब ये निकालेंगे तब देखिएगा, इसके बाद हम फिर तेल गरम ही रहेगा, एकदम हल्का गरम नहीं रहेगा, थोड़ा सा ज़्यादा तेज़ गरम रहेगा। मछली बनाने के लिए और फ्राई करने के लिए तेज़ गरम तेल में हम मछली डालते हैं। अब ये पूरा हम जब निकाल लेंगे तब फिर एक एक पीस एक एक पीस करके हम इसमें मछली डालेंगे। देखिए अब हम निकाल रहे हैं। क्या कहते हैं ना कि जब ये ऐसे फ्राई करके रखे रहते हैं ना तो देखिए सारे लोगों के मुंह में पानी आ जाता है कि एक फ्राई मछली भी हम खा लें। जब हम फ्राई करके मछली रख देते हैं तो सारे लोग एक एक पीस ऐसे ही खाते हैं और टेस्ट लेते हैं, मज़ा लेते हैं। अब देखिए, मैंने ये अदरक, लहसुन, टमाटर और सारे खड़े मसाले पीस के जो मैंने रखा था, प्याज भी उसमें ज़रूर पीसते हैं हम लोग। थोड़ा अपने घर पे सरसों भी डालते हैं मछली में, मसाले में जो सरसों रहता है उसको थोड़ा सा पीस लेते हैं। सारे मसाले पीस के उसमें सब चीज़ डाल के और फिर हम तेल गरम करते हैं, उसमें थोड़ा सा मेथी का दाना डालते हैं। जब वो मेथी लाल हो जाता है तब हम उसमें सारे मसाले डालते हैं और सारे मसाले डालने के बाद उसको ढक देते हैं और थोड़ा सा पानी डाल के ज़्यादा देर तक भूनते हैं। जब भूनते भूनते एकदम लाल उसका कलर हो जाता है तब जाके उसमें हम वो सालन लगाने के लिए थोड़ा सा पानी डालते हैं। अब उसको पानी डाल के हम ढक देंगे। ढकने के बाद जब ये खूब अच्छी तरीके से एकदम खोलने लगेगा, उसका जो तेल है ऊपर आ जाएगा, तब समझिए कि मसाला और उसका सालन रेडी हो गया है। रेडी हो गया है। अब इसमें हम एक एक पीस मछली डालेंगे। डालने के बाद देखिए एक एक पीस हमने सारा मछली इसमें अंदर सालन में डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से चलाएंगे और उसको चलाने के बाद फिर हम ढक के खोलने के लिए देर तक खोलाएंगे। खोलाने से क्या होता है, इसमें जो सारा मसाला है पूरा मिक्स हो जाता है और ये जो सालन है मछली सोख लेती है। तो सोख लेती है, उसके बाद फिर हम खौला देंगे। खौलाने के बाद ढक्कन खोलेंगे, उसके बाद देखेंगे ये एकदम बढ़िया तरीके से इसका कलर भी आ गया है, एकदम स्वादिष्ट बन के तैयार भी हो गया है। अब इसमें हम अब एक कटोरी में निकाल लिए हैं, देखिए, और थोड़ा सा धनिया पत्ती छिड़क के अपने मेहमानों को परोसेंगे। और मेरा, मेरे द्वारा बनाई हुई मछली अगर आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। sana ki duniya sana खुदा।